Hello guys, welcome back to my YouTube channel. मैं सुनील और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल सो ऑटो पार्ट्स। आज की ये जो वीडियो है जो वो इंजन के पार्ट्स के ऊपर होने वाली है, जो कि हम इंजन बनाते हैं तो किन किन पार्ट्सों को हमारे को चेंज करना पड़ता है और किसमें क्या प्रॉब्लम होती है, वो सारी जानकारी इस वीडियो के अंदर देने वाला हूँ। और जो पार्ट्स है वो कितने का आता है और इसके अंदर जब हम फुल इंजन बनाते हैं तो कौन से पार्ट्स है जो चेंज करने पड़ते हैं। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। वीडियो अच्छा लगे लाइक कर दो, चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो ये जो वीडियो है जो हीरो की हंड्रेड सी की बाइक होती है जिसके ऊपर है, तो इसके अंदर मैं जो पार्ट्स लेकर आया हूँ वो 99% जो रेगुलर लगती है। अब कोई इंजन ऐसा आता है जिसके अंदर डैमेज थोड़े ज़्यादा होती है तो उसके अंदर पार्ट्स थोड़े ज़्यादा भी लगते हैं। तो रेगुलर जो बाइक होती है 90% उसके अंदर जो जितने पार्ट लगते हैं वो सारा इससे वीडियो के अंदर मिलने वाले हैं। तो मैं सारी जानकारी इस वीडियो के अंदर, अंदर देने वाला हूँ, तो वीडियो को आप एंड तक जरूर देखना। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। तो मैंने इंजन को पूरा वॉश कर लिया। ये मेरे पास में इंजन हीरो स्प्लेंडर का 2012 मॉडल जो टिकी स्टार्ट का है। तो इसको मैंने पूरा अच्छी तरह से वॉशिंग कर दिया है। तो इस बाइक के अंदर प्रॉब्लम ये आ चुकी थी, इसके अंदर क्रैंक की आवाज़ थी और चलती जल्दी जाम हो चुकी थी, इसके लिए इसका फुल इंजन खोला है। तो इसके अंदर फुल इंजन नहीं बनने वाला है। तो मैंने इसका देख सकते हो क्रैंक तैयार करवा दी, जिसके अंदर मैंने साइड के दोनों बेरिंग चेंज करवाए और कनेक्टिंग रॉड वगैरह पूरा चेंज हुआ किट। तो क्रैंक हमारी तैयार हो चुकी है। इसी के साथ में मैंने हेड के अंदर वाल चेंज करवाए और एक वाल गाइड को भी चेंज किया है। तो ये तो काम हो चुका जो लेथ मशीन पे काम होता है ये। और इसी के साथ में और भी पार्ट्स है जो इसके अंदर चेंज होने वाले, जो मैंने सारा पार्ट्स एक साइड में रखे हुए जो इसके अंदर लगने वाले। तो ये है हमारे हेड का आइटम और ये हो गया गियर बॉक्स का और ये हो गया क्लच पार का। तो मैं सबसे पहले हेड के अंदर बात करने वाला हूँ। तो ज़्यादातर बाइकों के अंदर हमारे को चेक ये करना है कि कैमशाफ्ट के बेरिंग किस प्रकार से है। तो कैमशाफ्ट के हम बेरिंग चेक करते हैं सबसे पहले। और इसके ये जो भाग दिख रहा है आपको, जिस जगह रोकर टिकते हैं, ये भाग भी सही होना चाहिए, नहीं तो कैमशाफ्ट भी डलती है। जो पुरानी बाइक होती है जो ज़्यादा ज़्यादा चली हुई होती है बिना ऑयल से, उसके अंदर कैमशाफ्ट के अंदर प्रॉब्लम आती है और रॉकर के अंदर प्रॉब्लम आती है। तो इस बाइक के कैमशाफ्ट और रॉकर प्रॉपर सही है। दूसरा हेड के अंदर हमारे को ज़्यादा आइटम कुछ नहीं लगता है। तो हेड के अंदर नया आइटम आया है, एक तो वाल आया है और एक इसकी वाल सिले आई है। तो हेड के अंदर इतना ही है। अब इसके अंदर बात कर, इसके बाद बात करते हैं। तो इसके अंदर मैं जो पिस्टन बोर नहीं करवाए, पूरा ब्लॉकेट हीरो का चेंज करवाऊँ कर रहा हूँ। तो इसका जो पार्ट नंबर आपको मैं दिखा देता हूँ, दो हज़ार पच्चीस पचास इसके एम आर पी है। तो ये पूरा ब्लॉकेट इसके अंदर चेंज करेंगे। इसके बाद में इस बाइक के क्रैंक के अंदर आवाज़ थी, इसलिए मैंने सोचा कि इसका ऑयल पंप भी चेंज कर देते हैं। तो इसको करना ज़रूरी क्यों है? तो इसको चेंज करना ज़रूरी है क्योंकि इसके अंदर क्रैंक की आवाज़ थी, कनेक्टिंग रोड के अंदर आवाज़ थी, तो हो सकता है कि इसकी वजह से ही ज़्यादातर क्रैंक है जो ख़राब होती है। तो इसीलिए इसका जो जेन्यून है वो मैं ऑयल पंप भी चेंज करने वाला हूँ। तो उसको जो पुराना वाला है उसको मैंने निकाल दिया। इसके बाद में हम बात करते हैं हमारे क्लच भाग के अंदर किन किन पार्ट्सों को चेंज करना है। तो सबसे पहले अगर आपको अपने जो इंजन की आवाज़ है उसको स्मूथ करना है तो आपको प्राइमरी गियर को चेंज करना ज़रूरी है। अगर आप प्राइमरी गियर को चेंज कर दोगे, नया डाल दोगे, तो ज़्यादातर बाइकों के अंदर इसी की आवाज़ होती है जो छाए छाए जैसी आवाज़ करती है, तो इसको डाल दो तो जो इंजन की आवाज़ है वो काफ़ी स्मूथ हो जाती है। और इसके बाद में हमारे को सेंटर हब होते हैं वो चेंज करने हैं, चेक करना है, अगर ख़राब हो तो चेंज करें, नहीं तो इसको रहने देते हैं। और ये जो अपना क्लच होजिंग होता है इसके अंदर प्ले नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल सही होना चाहिए। और अगर आप को दिख रहा है इस जगह ये आपको कट दिख रहे हैं तो इसको आप ग्लैंड से कट करके क्लीन भी कर सकते हो तो भी चलेगा। इसको नया डालने की इतनी कोई ज़रूरत नहीं है। अगर इसके अंदर प्ले हो तो इसको चेंज करना है। तो इसी के अंदर मैं चेंज करने वाला हूँ इसके सेंटर अब, ये हो गए इसके सेंटर अप दोनों, इसको चेंज करने वाला हूँ, जिसकी एमआरपी आप देख सकते हो तीन सौ दस है और एक सौ अस्सी रुपये सेंटर की और हब की तीन सौ दस है। और इसका मैं क्लच प्लेट भी चेंज करने वाला हूँ, ये हीरो का जेन्यून, और प्रेशर प्लेट भी चेंज करने वाला हूँ। तो क्लच के अंदर चार आइटम हो गए जिसको चेंज करने वाला हूँ। और प्राइमरी गियर को मैं चेंज इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि इसकी जो आवाज़ थी मेरे को काफ़ी ठीक लग रही थी, बाइक को के अंदर इतनी कोई ज़्यादा आवाज़ नहीं थी। और आपको ये जो गियर स्टॉपर पत्ती इसको भी चेक करना चाहिए। ज़्यादातर बाइकों के अंदर क्या है, जो हीरो की बाइक होती है उसके अंदर गैस अटकने की प्रॉब्लम आती है, तो वो इसकी वजह से आती है, तो इसको चेक कर लेना। ज़्यादातर इसके अंदर ये जो भाग है आपको दिख रहा है ये रोलर, ये रोलर है, इसके अंदर प्ले आ जाती है और कभी कभार ये यहाँ से क्रैक भी हो जाती है, तो इसको चेक कर लेना है। अब इसके बाद में एक तो आप देख सकते हो गियर की स्प्रिंग होती है, तो ज़्यादातर तो ये सही होती है। मेन जो हमारी इसके अंदर किक स्प्रिंग होती है तो इसको चेक करना है, जो कि बाहर से और अंदर से आपको यहाँ से चेक करनी है। अगर थोड़ी सी क्रैक है तो इसको चेंज कर दो। तो इसके अंदर ये कोई ज़्यादा महंगी नहीं है, लगभग अस्सी नब्बे रुपये की आती है। तो ये ये हो चुका है क्लच का भाग क्लियर। अब इसके बाद में हम गियर के अंदर आ जाते हैं। तो गियर के अंदर आपको सबसे पहले इसके जो गियर फॉर्क होती है तो इसको चेक करना है। तो इसकी गियर फॉर्क है वो मेरे को काफ़ी सही लग रही है, एक थोड़ा सा यहाँ से डैमेज है परंतु ये कुछ ज़्यादा नहीं इससे चल सकती है। तो इसके अंदर गियर के अंदर मैं इसका दो नंबर गियर चेंज करने वाला हूँ। तो आपको देख सकते हो दो नंबर गियर है जो मेरे को काफ़ी ख़राब लग रहा है। और ये जो बीमारी है हीरो की बाइक के अंदर ज़्यादातर होती है दो नंबर गियर के अंदर। तो इसकी मैं आपको एमआरपी दिखा देता हूँ। तो दो नंबर का गियर है, ये देख सकते हो, जिसकी एम आर पी है छः सौ पैंसठ रुपये। तो ये काफ़ी महंगा भी आता है और सबसे ज़्यादा ख़राब भी होता है। तो इसको चेंज करेंगे हम। और इसी के साथ में गियर के अंदर तो और एक काम बचा है, जो हमारा न्यूट्रल पत्ती है, इसको चेंज करने वाले हैं। तो इसकी एम आर पी आपको दिख रहे हैं, जो पाँच पीस का पैकेट आता है सेवेंटी फाइव का, और पंद्रह रुपये की एक आती है। और इसको छोड़ के अब हम आते हैं इसके जो ऑयल सील किट है, वो मैं पूरा चेंज करने वाला हूँ। तो इसके अंदर ये मेरे पास में पैशन प्रो का है तो इसके अंदर दो सिले बचेगी। वो आप चाहो तो पैशन प्रो बाइक होती है, उसके जो सेलफ वाली जो प्लेट होती है, उधर डाल सकते हो टाइमिंग चेन के साइड में। ये पूरा किट आता है वन सेवन एट का, एक सौ अठहत्तर रुपये का। तो इसके बाद में और मैं जो इसके अंदर पार्ट्स चेंज करने वाला हूँ, वो है इसका टाइमिंग चेन किट का। तो ये जो हीरो का है, पूरा किट आता है। इसके अंदर जो सारी चैन और स्प्रोकेट है, वो पूरा चेंज हो जाएगा। तो जो हमारे टाइमिंग चेन की आवाज़ है, वो प्रॉपर सही हो जाएगी। इसके बाद में बात करते हैं हम जो पैकिंग किट होता है, मैं यूज़ कर रहा हूँ इसके अंदर मास्टर गोल्ड का, क्योंकि मेरे को इसके अंदर जो ओरिंग है, वो पूरा किट साथ में मिल रहा है। तो हमारे को जितनी भी इसके अंदर ओरिंग किट है, वो चेंज करनी पड़ती है। जैसे कि हम टेपिट कवर के अंदर ओरिंग डालते हैं, और ये जो अपना रोड होता है, इसके अंदर भी एक ओरिंग लगती है। और काफ़ी सारी जहाँ पे भी जिस जगह ओरिंग लगती है, जैसे कि एक ये प्लेट हो चुकी है, इस जगह भी ओरिंग लगती है। जो जितने भी ओरिंग है, वो हमारे को चेंज करनी ज़रूरी है। और इसके बाद में एक और होती है, ये जो रबर आपको दिख रहा है, इसको भी आपको चेंज कर लेना है, क्योंकि ये काफ़ी हार्ड हो चुका है। और इस जगह आपको पेट्रोल डाल के चेक कर लेना है। अगर यहाँ से लीकेज है तो टाइमिंग चेन की आपकी आवाज़ बंद नहीं होने वाली है। तो ये जो बांसुरी, इसको चेक करना ज़रूरी है। अब बात करते हैं और तो जो हमारे चैम्बर होता है, इसके अंदर ऑयल बोल्ट होता है तो इसकी चूड़ी को आप चेक करना ज़रूरी है, क्योंकि अगर चूड़ी ख़राब होगी तो ऑयल लीकेज की प्रॉब्लम आ सकती है। और एक जो अपना गेज है, इसके अंदर भी ऑयल सील चेंज होगी। तो ये जो इतने सारे मैंने पार्ट्स बताए हैं, ये तो रेगुलर बाइकों के अंदर डलते हैं। और भी जो ज़्यादातर बाइक डैमेज होती है तो उसके अंदर ज़्यादा भी पार्ट्स लग जाते हैं। जैसे कि ये जो किक रोड होती है कई कई बाइकों के अंदर यहाँ से जो चूड़ी है वो चली जाती है तो भी इसको चेंज करना पड़ता है और गैप शर्ट को भी चेंज करना पड़ता है। तो इस बाइक के अंदर ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं थी। ये जो मैं रेगुलर बाइक काम करता हूँ, जो इसके अंदर इतना ही पार्ट्स डालता हूँ तो इससे जो हमारी बाइक की उम्र है वो काफ़ी ठीक हो जाती है। तो इस वीडियो को बनाने का यही मकसद था। कभी कभार कहते हैं कि आप कितना पार्ट्स डालते हो और क्या क्या डालते हो क्या क्या काम करते हो। तो इस वीडियो को देख के आपको भी मालूम चल गया है कि इसके अंदर इतना पार्ट डलता है। तो चले करते हैं वीडियो को एंड। वीडियो के अंदर आपको थोड़ी सी जानकारी मिली है तो वीडियो को लाइक कर दे और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं किसी नए टॉपिक से अगली वीडियो के अंदर। जब तक के लिए जय हिंद।